आज हम राकेश टिकैत के बारे में बात करेंगे। राकेश टिकैत ने कहा, अक्टूबर तक चलेगा किसान आंदोलन। कृषि कानूनों को वापस लेने और एमएसपी पर कानून बनाए जाने की मांग करते हुए उनहत्तरवें दिन भी गाजीपुर border पर किसानों का आंदोलन जारी है। इस बीच संयुक्त किसान मोर्चा ने 6 फरवरी को देशभर में चक्का जाम करने का ऐलान किया है। चक्का जाम के ऐलान के बाद पुलिस ने दिल्ली border पर सख्त घेराबंदी कर दी है। दिल्ली पुलिस ने गाजीपुर border पर भी छह लेयर बैरिकेडिंग और कंटीले तार लगाकर रोड ब्लॉक कर दी है। इतना ही नहीं, पुलिस ने गाजीपुर border की मेन रोड पर लोहे की कीलें ठोक दी हैं। भाकियू नेता राकेश टिकैत ने कहा कि आंदोलनकारियों द्वारा यातायात को अवरुद्ध नहीं किया गया है, यह पुलिस बैरिकेडिंग के कारण है। हमने सरकार को बता दिया कि यह आंदोलन अक्टूबर तक चलेगा। अक्टूबर के बाद आगे की तारीख देंगे। बातचीत भी चलती रहेगी। उन्होंने कहा कि बिल वापसी ही घर वापसी है। सरकार को अपनी जिद छोड़कर तीनों कृषि कानून वापस लेने पड़ेंगे और एमएसपी पर कानून बनाना पड़ेगा।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।